और इस आखिरी बंदे को पेलने के लिए मैंने सारे बटन दबा दिए। मतलब कूदते हुए आया, कतई है ना, उड़ते हुए आया, उसके बाद कतई लेट के भी गोलियाँ पेल दी भाई। बुरा हो गया यार इसके साथ। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बड़ा न्यू इंटेंस पबजी दो मोबाइल गेम प्ले वीडियो में। और हाँ इसमें मैं बहुत घटिया लैंडिंग करा रहा हूँ, क्योंकि भैया बीच में, बीच रास्ते में, बीच हवा में जाके मुझे पता चलता है कि भैया रिकॉर्डर ही ऑन नहीं किया है। है ना, अगर रिकॉर्डर ऑन नहीं होगा तो भाई रिकॉर्डिंग कैसे होगी? तो धैड़ पैड में जब तक जाता हूँ रिकॉर्डर ऑन करने यार, सब बंदे मेरे से पहले उतर जाते हैं। लेकिन कोई नहीं यार, देखो पोचंकी आए हैं तो गनों में गरीबी तो पक्का होगी, लेकिन कुछ ना कुछ जुगाड़ ज़रूर भिड़ाएँगे। और इसे कहते हैं उड़ती पेटी लॉबी में भेजना। है ना मतलब भाई कूद के पता नहीं क्यों ही इन्होंने ऐसे सीन किए। यहाँ पे भाई मैंने हवा पे ही धैड़ पैड नॉक। है ना, और पेटी भी भैया नीचे उतरता उतरता बंदा जैसे ही नॉक होके भाई सीधा पेटी। और अगर आप देख रहे होगे कि यार हम threesome versus trio versus squad खेल रहे हैं, क्योंकि भाई मैं सही बता रहा हूँ, मैं दस मैच खेल चुका हूँ इससे पहले भाई सब में पच्चीस किल के बाद मर रहा हूँ, पच्चीस किल के बाद। मतलब दिन इतना बुरा चल रहा था कि भाई देखो अगर आप उतरते मरते हो ना कद्दू दुख नहीं होता, लेकिन जब 20, 25, 18 किल करके मरते हो ना यार, दिल पे दर्द होता है। और इस बेचारे बंदे को तो क्या ही बेरहमी से पेला भाई, मुक्के, पिस्तल भैया, ये शॉटगन सब कुछ इसी पे भर दिया। और वो तो सही है, उसके बाद उसके कपड़े भी चुरा लिए भाई, नंगा कर दिया बिल्कुल उसकी पेटी तक को। खैर वो सब छोड़ा यार, देखो अब ट्रियो वर्सेस स्क्वाड खेल ही रहे हैं, आगे बंदा भग चुका है तो यार रस तो करना ही पड़ेगा। और यहाँ पे सिर्फ शॉटगन और एक और शॉटगन है मेरे पे, मतलब यही होता है यार, देखो कोई भी नई बात नहीं है, ये पोचंकी है भाई, और पोचंकी में ये सीन होना भैया कोई बड़ी बात नहीं है, है ना। अच्छा वो भाई मैं खुशकिस्मत हूँ कि भाई दो शॉटगन है मेरे पे। कुछ बंदे तो यार नंगे ठिल जाते हैं, मतलब कपड़े तक नहीं होते उनकी पेटी में, सोचो क्या हाल होते हैं पोचंकी में। और यार पोचंकी में पकड़म पकड़ाई इतना ज्यादा चलती है ना भाई कि क्या ही बताऊं, मतलब एक टाइम को तो मैं परेशान हो जाता हूं बिल्कुल भाई, इस घर से उस घर पे भगेंगे, उस घर से रोड पार कर लेंगे भाई, फिर छत पे चढ़ जाएंगे, फिर वहां से नीचे, अरे भैया रुक जाओ थोड़ी देर, पेलने दो। क्या ही बताऊं भाई, अगर आपके साथ भी ऐसा कभी हुआ है तो मुझे कमेंट में जरूर बताना। तो यहाँ पे भी वही होता है, ठीक है, मतलब अब यहाँ पे इधर उधर भगता है बंदा, जैसे तैसे पेल देता हूं, उसके बाद हम आगे निकल लेते हैं, है ना। और गाड़ी उठा के जा रहा हूं क्योंकि भाई मैं थक चुका हूं यार पकड़म पकड़ाई खेल के यार। अब कोई भगने की कोशिश करेगा ना यार, सीधा चढ़ा दूंगा उसके ऊपर, चाहे फुटपाथ हो वहां पे चाहे ना हो। खैर अब इस साइड पे आ गए पोचंकी के, और बहुत ही बेरहमी से गाड़ी रोकता हूं मैं यहाँ पे।
और आया।
अब देखो मैं उस तरफ से इधर इसलिए आया क्योंकि वहां पे कोई दिखा नहीं और अब वहां पे धैड़ पैड़ गोलियां चल रही हैं।
इधर आया।
खैर यहां पे आना भी सफल रहता है यार, क्योंकि एक पूरी स्क्वाड मिल गई है और अब रस कर रहा हूं मैं आखिरी बंदे पे। और इस आखिरी बंदे को पेलने के लिए मैंने सारे बटन दबा दिए, मतलब कूदते हुए आया कतई है ना, उड़ते हुए आया, उसके बाद कतई लेट के भी गोलियां पेल दी भाई। बुरा हो गया यार इसके साथ भाई, एक गोली तक नहीं पेल पाए। खैर इनको पेलने के बाद देखो पीछे की साइड दो स्क्वाड लड़ भिड़ती हैं, है ना, जहां से मैं गाड़ी उठा के लाया। देखो गाड़ी मैंने इसलिए उठाई क्योंकि वहां पे कोई भी नहीं था जब मैं वहां पे था। मैं जैसी वहां से इधर पे आया कि भाई यहाँ वहां पे तो कोई नहीं है भाई, बंदे लड़े जा रहे हैं और पेटियां बने जा रही हैं। खैर यहाँ पे जो भी बची कुची सस्ती लूट पड़ी होती है, क्योंकि यार पोचंकी है, महंगी लूट कैसे मिलेगी यहाँ पे, तो वो बची कुची लूट सस्ती लूट उठा के मैं वापस अपना मुंह उठा के इधर आ जाता हूं, क्योंकि यार देखो अब मिल गए हैं बंदे तो पेलना तो पड़ेगा ही, और लाल जोन भी यहीं ऊपर बन रखा है। खैर कोई नहीं यार, अब देखो रिस्क तो लेना ही पड़ेगा अगर केडी बढ़ानी है तो।
मैं जाऊँ क्या? देगा कौन?
अब देखो जो यूएमपी चल रही थी ना, वो हम में से किसी पे नहीं चल रही थी, वो आपस में लड़े जा रहे हैं अभी भी। तो मैं घुसता हूं अंदर।
ऊपर है। वो भी।
अब यहाँ पे दो स्क्वाड के बंदे लड़ रहे होते हैं, एक नॉक हो जाता है ऊपर जाके, तो वो घिसटते हुए नीचे आ रहा होता है और यार नीचे मैं मिलता हूं तो सीधा पेटी बना के किल चोरी करता हूं।
ये नहीं एक पार भी है।
और इनके जो बाकी बंदे बचे होंगे भाई उनका कोई अता पता नहीं है, है ना। और पोचंकी में यार ऐसा या मुझे ही लगता है कि भाई बोट बहुत ज्यादा होते हैं या सही में बोट बहुत ज्यादा होते हैं। खैर जो भी हो यार, अपने को क्या, अपन को जितनी भी बची कुची किल मिल गई सही है। अब आगे बढ़ते हैं, निकलना पड़ेगा पोचंकी से, है ना। और यार इस मैच में इतनी फटरी होती है ना, मतलब किस्मत बहुत ही खराब चल रही होती है। मुझे तो डर लग रहा होता है यार कहीं बॉट ना पेल दे मुझे आके। खैर अपनी किस्मत छोड़ो यार, इन बंदों की किस्मत देखो कहाँ अटका है ड्रॉप, कहाँ रखी है भैया फ्लेयर ड्रॉप, कद्दू कुछ नहीं उखाड़ पाएंगे उसका वो। लेकिन कोई नहीं यार, देखो अपन लोग आ गए हैं मुंह और अपनी ये जीप उठा के, तो अब देखो ड्रॉप की गने तो नहीं मिलेंगी, लेकिन हाँ बंदे जरूर मिलेंगे भैया। गोली चला रहे हैं कतई धैड़ पैड़, पूरी स्क्वाड यहाँ पे बैठी पड़ी है और मेरे पे दोनों की दोनों गने भैया Close Range वाली है, है ना। मतलब देखो अगर दूर पे हुई फाइट तो मैं कुछ नहीं उखाड़ पाऊंगा, लेकिन क्लोज में हुई तो यार गलत ही सीन हो जाएंगे बाकियों के साथ।
मैं दे रहा हूँ। ओपी।
और देखते ही देखते मैं धैड़ पैड़ दो बंदे लिटा देता हूँ, है ना। मतलब ऊजी चला रहा हूँ, बढ़िया यार, बिल्कुल सेटिस्फैक्शन मिल जाती है ऊजी की आवाज सुन के। और यार अगर उस पर सप्रेसर लगाओ ना भाई साहब, तांबे पे सुहागे वाले सीन हो जाते हैं। खैर यहाँ पे बंदे अब कैंपिंग डाल के बैठ गए हैं ना, मतलब देखो यार दो नॉक कर गए तो चौड़ इनकी थोड़ी खत्म हो जाती है और अपनी चौड़ थोड़ी सी बढ़ जाती है।
वो नहीं बाहर।
तो हमारे एक भाई तो कंटेनर में बैठ गए थे बिल्कुल, और एक भाई बाहर ही हैं। और यहाँ पे ऊजी और एकेएम चला के सबको पेल के रख देता हूं मैं, है ना। टोटल चार बंदे बैठे होते हैं यहाँ पे भाई, इनका ड्रॉप कहां पे उतरता है भाई, सोचो क्या ही दुख हुआ होगा। मेरे ख्याल से नोवो कोई नहीं उतरा था, लेकिन फिर भी यार देखो फ्लेयर मिलना बढ़िया बात होती है यार। ए डब्ल्यू एम ग्रोजा न जाने क्या क्या होगा उस ड्रॉप में, लेकिन वो ड्रॉप ऊपर पड़ा है तो हाँ दर्द इनको भी बहुत हुआ होगा। और उसके ऊपर से हमने पेटी भी बना दी तो यार दर्द तो हो ही रहा होगा। खैर यहाँ पे सीन क्या होता है देखो, कोई हम पे नेड नूट कर देता है, है ना। और मुझे नहीं जानना था कौन करता है, नहीं मैं खुश हूं, मैं ऐसे ही खुश हूं, मैं बगैर जाने खुश हूं, मैं अनजान ही बहुत खुश हूं। क्योंकि यार देखो जो एक बंदा होता है ना वो ज्यादा खतरनाक होता है एक पूरी स्क्वाड से, क्योंकि यार कैंपिंग करके कब कौन कहां से आके आपको पेल दे कद्दू पता नहीं चलता। तो वहां से मैं निकल लेता हूं और वहां पे आता हूं जहां पे फ्लेयर चली है और फ्लेयर जमीन में उतरी है।
बंदा है वो देखो कूदा है।
काट दिया।
अब यहाँ पे फ्लेयर चली होती है तो यार गाड़ी मैं काफी देर घुमाता हूं, उसके बाद मैं थक जाता हूं तो बेरहमी से बदतमीजी से ठोक देता हूं गाड़ी को। और इस बदतमीजी की सजा मेरे सीधा सर पे पड़ती है, है ना। मतलब एयूजी पटकाता है भाई, सिर्फ एक हेडशॉट लगता है भैया, आधी हेल्थ कहां गई पता ही नहीं चलता। लेकिन कोई नहीं, अब देखो ऊपर मैं पूरा रहूंगा नहीं, क्योंकि यार आपको भी पता है मुझे भी पता है यहाँ पे धैड़ पैड़ नेट के बाद नेट आने वाले हैं इस घर पे। और यार ये गिल्ली सूट वाला बंदा ना बहुत ही खतरनाक होता है, क्योंकि मुझे नहीं पता कैसे, लेकिन वो बंदा इतनी सारी गोली खाने के बाद बच जाता है और आगे भी बचेगा। और उसके ऊपर से गिल्ली सूट वाले के अलावा एक बंदा यहाँ ट्रैक्टर है कि भैया ट्रक है जो भी है, इसके पीछे बैठा है। और भाई ये बंदा ना अलग लेवल का होता है, ये और गिल्ली वाला देखो क्या ही सीन करते हैं। पहले इन्होंने सारे नेट फूक दिए, है ना, आइए जलती बोतल में आग भी फेंक दी क्योंकि कमी है नहीं। उसके बाद यार जब सब कुछ खाली हो गया तो देखो क्या मजाक फेंक रहे हैं हमारे घर पे। मतलब मैं समझ नहीं पाया ऐसी हरकत क्यों की इन लोगों ने।
क्या बना रहा है?
और यहाँ पे मैं इन्हें पूरी जान लगा के पेलने की कोशिश कर रहा हूँ और यार इन्हें मजाक सूझ रहा है, कतई बर्फबारी कर रहे हैं यार, बर्फ के गोले इधर उधर फेंक रहे भाई, क्या ही बोलूं।
जहाँ स्मोक हुआ है यहाँ पीक दे रहा नाइस।
और आज के दिन यार तुम्हारे भाई का नेट फट ही जाता है आखिरकार। तो यार अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं पेला है तो यार ऊजी और ये एकेएम के गलत सीन प्लस मेरे सस्ते नेट के लिए लाइक जरूर पेल देना यार, बिल्कुल नीला टैप कर दो, पेल दो यार, जैसे नेट फटा वैसे फाड़ दो लाइक के बटन को, बस नीला कर देना।
वो पीक मत दियो एक ही दे रहा पीक दे रहा।
और लगभग 50-60 गोली बर्बाद करने के बाद वो गिली वाला बंदा नॉक हो ही जाता है, मतलब हर बार मार रहा हूं हर बार बच रहा है। तो इस बार मैंने बोला यार चाहे कुछ भी हो, चाहे मेरी पेटी बने रास्ते में, इसे पकड़ लो बिल्कुल।
वो
और ये अकेला गिल्ली सूट वाला बंदा नहीं होता यार, इसका एक और भाई पीछे होता है, झाड़ियों में लेटा पड़ा होता है। अरे वहां से भाई ग्रोजा पटकाते हैं। मैं बोलता हूँ भैया इस बंदे को बहुत बार भगने दिया है, लेकिन इस बंदे को जिसपे दूसरा गिल्ली सूट है यार, इसे मैं बचने नहीं दूंगा। मतलब कमी नहीं थी यार इन बंदों पे गिल्ली सूट की भाई, हर, हर दूसरा बंदा गिल्ली सूट पहन के चल रहा है। खैर यहाँ पे इन दोनों को पेल देता हूँ। और हाँ आपको पता है यार ग्रोजा और ए डब्ल्यू एम मिल गई है भाई को, मतलब सही है, बहुत बढ़िया है वो ऊजी प्लस ए के एम का कॉम्बो है ना। अगर आपको बस घरों पे घुसना है, बंदे पेलना है, पेटी बनानी है, है ना, और बस पास में ही लड़ाई करना है, आपको वो स्नाइपर के गलती से हेडशॉट वाले सीन पसंद नहीं है तो वो बहुत ही बढ़िया चीज है, क्योंकि पहले ऊजी पटकाओ, जैसी ऊजी की गोलियां खत्म हो भैया ए के एम चलाओ। लेकिन देखो अभी ए डब्ल्यू एम और ग्रोजा दोनों की बेइज्जती मैं कर नहीं सकता उन्हें ना उठा के, तो हाँ दोनों उठा लिया है। और ये लो एक और गलत सीन देख लो आप, है ना, देखो यार मजे आएंगे आपको भी, देखो। अब भाई ये बग्गी थी या बुलडोजर यार मेरे समझ के पार है, मतलब मैं ठोकता हूं मेरी गाड़ी पूरी घूम जाती है, लेकिन बग्गी भाई रुकने का नाम न लेते हुए चले जा रही है आगे। खैर ऐसे सीन पबजी में ही होता है यार, कहते बुलडोजर ही बना देते उसे, है ना पबजी, क्यों बग्गी क्यों बनाई है।
पहले से यहाँ लौंडे भी लग रहे हैं मुझे।
और इस बुलडोजर बग्गी का ड्राइवर तो कतई नशे में होता है, मतलब उसका टीममेट हिल जाता है, हम उसकी गाड़ी फाड़ देते हैं भाई, गाड़ी रोकते हैं और चार कदम आगे इस तरह चलते हैं जैसे भैया टहलने आ रखे हो यहाँ पे, मतलब बिल्कुल मजाक भाई, हमारी कोई इज्जत ही नहीं, हम तीन बंदे पीछे पड़े होते इस भाई के। मेरी तो भैया कतई ग्रोजा रिलोड में चल जाती है ना, कतई जहर फायर रेट है यार ग्रोजा का, क्या चलती है भाई, गोलियां इतने तेज निकलती है, मजा टैप आ जाता है, है ना। और देखो यार मेरे ख्याल से ऊजी प्लस ए के एम को जो मात दे सकती है वो ग्रोजा यार, मतलब बिल्कुल यार क्लोज रेंज में भाई पूछो मत क्या ही चीज करती है ये। खैर उस बुलडोजर वाले बंदे की हमने पेटी बना दी है ना, कहीं किसी को ठोक देता नशे में तो गलत सीन हो जाते। और यहाँ पे एक और गाड़ी पड़ी होती है, मुझे लगता है पहले कि यहाँ पे बंदे बैठे होंगे, लेकिन कद्दू कोई नहीं मिलता यहाँ पे। तो हम उनकी गाड़ी चुराते हैं, हाँ हमें कोई शर्म नहीं आई, और वहां पे चलते हैं जहां पे भाई बंदे हों, है ना, क्योंकि भाई हर जगह घुमा चुका हूं मैं गाड़ी, कोई नहीं दिखता और गोलियों की आवाज आती है वो भी जोन के बाहर से। और आखिरकार जब गोलियों की आवाज आती भी है, जब पता भी चलता है कि भाई बंदे हैं, तो यार वो जोन के बाहर होते हैं। और वो भी ऐसा नहीं कि भाई एक ही टीम होगी, नहीं भाई वहां पे दो टीम के बंदे आपस में लड़ रहे होते हैं। और जब मैं जा ही रहा होता हूं जोन के बाहर, वो लोग अंदर आ जाते हैं।
Enemies ahead!
और जिस रफ्तार से ये लोग भगा रहे हैं ना गाड़ी को, यार मुझे लग नहीं रहा था मैं पीछा कर पाऊंगा इनका। मुझे लगा था भाई ये अब दूसरे जोन के बाहर निकल जाएंगे, है ना, कहीं सनहोक वगैरह ना पहुंच जाएं। लेकिन सीन क्या होता है, वो लोग गाड़ी बदल रहे होते हैं और ये एक बहुत बड़ी गलती होती है यहाँ पे।
गाड़ी चेंज कर रहे हैं। एक गाड़ी
अब देखो एक बंदे को तो भाई गाड़ी बदलते हुए पेल दिया। मैं देखो किस्मत थोड़ी चमक रखी थी, है ना, नेट लग रहे थे तो मैं एक और नेट करता हूं और वो अपने पे ही गिर जाता है यहाँ पे।
एक एक और गाड़ी गई थी।
मतलब चाहे कुछ भी हो यार, मेरे नेट कभी नहीं सुधरेंगे। मतलब ज्यादातर टाइम देखो ऐसा सीन होता है यार, नेट जाता है बंदे के मुंह पे फटता है लेकिन बंदा नहीं ठिलता। इस बार तो भाई नेट ने मुझे ही पेलने की कोशिश की और मैं सही बता रहा हूं, मैंने उस बटन को छोड़ा नहीं था भाई, नेट खुद ही आगे चला गया, खुद ही छूट गया भाई हाथ से। मतलब पता नहीं क्या इनने कर रखा है हाथ से गलत सीन भाई, कतई नेट नूट फिसल जा रहे हैं हाथ से, लेकिन भाई बच गया मैं। मैंने बोला यार अब तो आगे ही बढ़ना पड़ेगा, बीच में रहा तो ठिल जाऊंगा। मतलब पेड़ से टकरा के यार अपने ऊपर ही नेट फटने वाला था। खैर देखो उस बंदे को मैंने एक तरह से नेट से नहीं पेला क्योंकि यार गाड़ी फटी थी और गाड़ी फटी उसके बाद बंदा फटा। खैर कोई बात नहीं यार, अब उन्हें पकड़ते हैं जो बाकी बंदे बच के आ गए थे यहाँ जोन के अंदर। और ये हमारे भाई कतई महंगी एयूजी चलाते हुए है ना, मतलब भाई बंदा बता रहा है कि भाई ड्रॉप की गन है मेरे पे। मतलब हम तीनों की तीनों घर के अंदर बैठे पड़े हैं ना, गोली के नाम पे हमें कद्दू कुछ नहीं लग सकता, लेकिन बंदा चला के दिखा रहा है कि भैया एयूजी पे दूर रहो, तो इससे तो दूर रहते हैं। लेकिन एक और जगह पे कोई और बंदा एक गलती कर बैठता है।
अब यहाँ पे कोई बंदा ना गलती से अपने M4 की दो गोली चलाता है, सिर्फ दो गोली। अब देखो यार, अब भले ही उससे गलती से निकल गया हो गन से या जो भी सीन हुआ हो, भैया हम तो अंधा रस करते हैं इस पे। तो हाँ, एक बंदा घरों की साइड है, वही महँगी एयूजी वाला, और एक बंदा यहीं कहीं लेटा पड़ा है जो गलती से M4 चला रहा था हम पे, हम पे नहीं झाड़ियों पे यार, मतलब गलती से चली भाई, कहीं पे भी चल सकती है।
ठीक है। देखा था उधर। अब यहाँ पेड़ के पीछे दिख गया।
पेड़ के पीछे पेड़ के पीछे।
और हमारे भाई यहाँ पे चतुर बनने की कोशिश करते हुए, मतलब देखो जब हम पहले यहाँ से, जब मैंने पहले एक आध गोली पेली से ग्रोजा की, ये भाई पत्थर के पीछे थे, है ना, तो हम गाड़ी मुड़ा के लाए, है ना, बिल्कुल बेशर्मों की तरह। हमें लगा भैया फिर से पत्थर के पीछे होगा, लेकिन हमारे भाई पेड़ के पीछे सांप बन गए थे जाके। मतलब चतुराई देख रहे हो, ये नहीं कि हील कर लूं, ये नहीं कि समोक कर लूं, भाई ने पोजीशन बदल दी और सांप कहीं और पे जाके बन गए। लेकिन जो भी हो यार, देखो उन्हें पेल दिया। अब यहाँ पे मेरे दोनों के दोनों ढीठ टीममेट आगे भग चुके हैं, और वैसे ढीठ मैं हूं, मतलब भाई चाहे कुछ भी हो गाड़ी नहीं छोड़नी मैंने। तो इन लोगों को पता चल जाता है कि भैया आखिरी बंदा किधर पे बैठा है। मतलब पहले वो यहाँ से एयूजी वगैरह पटका रहा था, अब वो आगे कहीं जा चुका है। तो हाँ यार, भाई की पोजीशन वगैरह पता चल गई है, भाई को पकड़ के पेलेंगे, लेकिन वो भाई भी पूरी जान लगा देगा हमें पेलने के लिए। लेकिन यार देखो ग्रोजा है तो हाँ आसान होने वाला है।
ये रुको अंधा करता हूँ इसे अंधा करता हूँ अंधा करता हूँ रुको रुको।
मैं रुक जा इसके लिए वो बनाता हूँ। इधर आ गया। आ गया राइट से आ गया।
यार मैं पता नहीं कैसे कवर में आके नॉक हो गया।
अब देख रहे हो यार बंदा इधर उधर कैसे कर रहा है, मतलब कभी राइट जा रहा है कभी लेफ्ट, और भाई ने लंबा भगने की कोशिश की तो मैंने जलती बोतल में आग फेंक दी।
अरे रुको रुको तू मार मत एडब्ल्यूएम से मार एडब्ल्यूएम से मार।
पे
यार।
अरे भैया कैसे बंदे हैं ये दोनों, मतलब 50 गेम खेलने के बाद मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, बहुत सारे कोशिश किया मैंने, आखिरकार जाके ये Gameplay बना। इतने सारे गेम खेलने के बाद भाई आखिरकार चिकन हो रहा है, और भाई ये ए ऊ आवाज निकाल रहा है। अरे भैया क्या कर रहे हो यार। और उस बंदे को देख के ना मुझे भाई वो कौन सी फिल्म थी यार, भूतनाथ, नहीं नहीं नहीं, गोस्ट राइडर, हाँ अंग्रेजी महँगी फिल्म।
गोस्ट राइडर की फीलिंग आ गई, मतलब बंदा जल रहा है, ठीक है, जलते हुए बाहर आता है भाई, गोलियां चला रहा है भाई। उस बंदे ने ना आखिर तक हार नहीं मानी भाई, जज्बा हो ना उस लेवल का हो, नहीं तो ना हो जज्बा। और मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि भाई वो कैसे नहीं ठेला मेरी जलती बोतल में आग से। मतलब पहले मैंने तीन चार गोली पेली थी, पता नहीं कितनी ग्रोजा की गोली पेली, उसके बाद सीधा जलती बोतल में आग फेंक दी, लेकिन बंदा ठिला नहीं यार, बिल्कुल भयंकर था भाई। भाई अगली गोस्ट राइडर की फिल्म में इसे लो यार, मैं चाहता हूं ये जाए वहां पे, है ना, भाई का भी नाम होगा। तो बस भाई लोग यार आज की वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते लाइक के बटन को भैया कतई पेल दो यार, नीला टैप कर दो बिल्कुल ब्लू जोन की तरह। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार सब्सक्राइब करो और भी ऐसे गलत सीन और सस्ती कमेंट्री के लिए। तो मैं भी जा रहा हूँ भाई लोग यार, देखो जाके देखता हूँ मैं भी, है ना, कि अगला Gameplay कैसे बना जाए, क्योंकि भैया दिन बहुत ही बुरे चल रहे हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही भाई लोग यार, कल मिलते हैं, बाय बाय।